लास्ट वीडियो में हमने क्रैम्स रूल पढ़ा था और उसी के आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले है anti-crams rule और जिसे और भी cram sulation model से जाना जाता है ठीक है तो अगर आपको इससे related reaction जो है easily solve करने हैं तो प्लीज ये वीडियो end तक जरूर देखेगा तो लेट्स गेट स्टाटेड तो जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि जो क्राइम सुरूल है वो कहां पर यूज करते हैं हम लोग नुक्लियोफिलिक आडिशन रियक्शन और नुक्लियोफिलिक आडिशन रियक्शन आफ वाट अल्फा कार्बोनिल कंपाउंड अभी अल्फा कारियल मतलब यह समझन अगर यह कारबोनिल कंपाउंड है इस में जो कंपायने वाला फंक्षन क्रूप है उसके बाजी वाला जो अटेश्ट कारएं त्य क्यों त्युक्त के सिस्यत quarto क्या हो जाहेगा याल्फा कारबन है hundred शनकिकायर मतलब इसको चार डिफ्रेंट ग्रूप सट्याज है एक ये वाला ग्रूप एक मिथाइल ग्रूप एक ओमी और चाउथा जह रहेगा दैट विल भी हाइड्रोजन ठीके तो ऐसे ही कंपाउंट में हम लोग इसको यूज करेंगे क्रैम्स और अंटी क्रैम्स रूल इसको ठीके तो अभी क्रैम् के तो पहले हम लोग छिलेट क्या होता है वो जान लेंगे इस अ कॉधिनेशन कंपाउंड विद मेटल आटम बॉंड टू एन ऑर्गानिक मॉलेक्यूल एट टू और और मोर आटम्स इसका मतलब कॉधिनेशन कंपाउंड बन रहा है बराबर कॉधिनेशन मतलब जिसमें magnesium this is a metal atom which is bonded to this organic molecule in this case the organic molecule is a alpha chiral carbonyl compound right और इसमें क्या हो रहा है देखो यह जो दो oxygen है ना उनके पास क्या होता है lone pair होता है ना तो lone pair क्या करेंगे इससे coordinate करेंगे ना metal से so that's why this is coordination compound and इसी को हम लोग क्या कहते है है chillate और this process is called as a chillation तो chillation में आपको क्या याद रखना है कि जो metal होता है वो दो या फिर दो से जादा hetero atoms के साथ जुड़ जाता है by coordinate bond ठीक है तो इसी को हम लोग कहते है chillate तो अभी एक example लेते है और जिसके तो हम लोग क्या करेंगे इस mechanism को समझने के कोशिश करते है ठीक है तो यह जो compound लिया है हमने that is alpha chiral carbonyl compound अगर इसमें हम लोग ने क्या डालाए रेडेंd bh4 twice so this is a reducing agent okay तो nucleophilic agent भी कह सकते है जिसमें जो h है वो क्या करेगा h- that will attack at carbonyl carbon या फिर इधर क्या हो जाएगा OH हो जाएगा ठीक है तो यही reaction अगर हम लोग ने क्या किया model यह कौन सा model है new man projection है ना right तो new man projection में अगर हमने इसको explain किया जैसे कि हमने last time falcon and model draw किया था carbonyl compound का उसी तरीके से same देख लिए first carbon यह front carbon है और this is back carbon तो front carbon जो है उसके पास क्या है कार्बोनील है और pH है और एक hydrogen right और जो back carbon है that is having SME group right फिर एक ethyl group है और hydrogen है तो इसका हम लोग ने क्या draw किया new man projection draw किया according to falcon and model क्या बताया था जो सबसे बड़ा group होता है larger group that should be perpendicular to carbon carbon तो उसके हिसाब से हम लोग ने क्या किया यहाँ पर draw कर लिया ठीक है तो अभी जो nucleophile attack करता है that is from the unhindered side okay बर्गी डूनेट्स अंगल से हम लोग ने यह देखा था which is 107 degrees लेकिन यहाँ पर chillation हो रहा है क्या नहीं हो रहा है न राइट तो chillation अगर होना है तो जो यह heteroatom वाला group है SME और carbonyl वाला group है दोनों क्या होने चाहिए एक दूसरे के close होने चाहिए राइट तो इस case में क्या होगा nuclear file जो है that will not not attack from this side इसके वजह क्या हो जाएगा यह रोटेट हो जाएगा जो SME ग्रूप है न यहाँ पर रोटेट होगा मतलब बैक वाला carbon रोटेट होगा hydrogen यहाँ पर आ जाएगा और इथाईल जो है hydrogen के जो आटम है वो क्या करेगा oxygen के लोन पर और sulfur के लोन पर इनके साथ क्या करेगा coordinate करेगा तो इसलिए इसको हमने क्या क्या रोटेट किया है विस इस कॉल्ड अग्राइम स्चिलेशन model क्योंकि यहाँ पर चिलेट फॉर्म हो रहा है ठीक है तो अभी जो नुक्लियो फाइल है यहाँ पर दिखो जहेड़न भीच फॉर ट्वाइस जो है वहाँ पर नुक्लियो फाइल इस दिसना भीच फॉर माइनस तो यह वाला बॉंड ब्रेक हो जाके यहाँ पर अटाक करेगा फिर यह उसकी तरफ ब्रेक होके ओएज बन जाएगा तो हम लोग ने ओएज बना दिया एच इदर आ गया अटाक करेदिया कार्बोनिल कारवन पर पी एच तो अल्रेडी है इसको बैक वाला कारवन जो है वह वैसे के वैस कि अधर ग्रूप आधाए और बिलोओ दो फिलेंट वाले गृुप से रहेखों तो यहाँ पे जो पीएच अच आ रहा है फ्रेंट कर में का यह वाला प्लेंट करेंगे यह फ्रेंट पार बनेन उसको क्या करेंगे रोटेट करेंगे तो पी एच ग्रूप इदार आना चेह है ना तो 120 डिग्री से रोटेशन होगा तो पी-एच इदर आएगा एच कहा पर जाएगा ओ-एच के जगा और ओ-एच आएगा पी-एच के जगा ठीक है तो यह वाला प्लेट दिखा दिया एच जो हे ब्लू आया डाट इस बिलो दप्लेट और इधाईल जो है इसका मेकानिजम ड्रॉ कर सकते हैं इसके आगे हम लोग ट्रिक्स भी देखेंगे ठीके तो यह जो कंसेब्ट है वो आपको समझना जरूरी है ओके अभी इधर क्या लिखा है दिखो चिलेशन रिवर्स इस टीरियो सिलेक्टिविटी इसका मतलब क्या है और अभी हम इसमें एक्स्प्लेनेशन के बाद देखेंगे ठीक है तो अभी यह देखिए इस अलफा काइरल कार्बोनिल कंपाउंड राइट तो इसमें देखिए ह हम लोग ने क्या किया है जो काइरल कार्बन है उसके जो गुरुप से उनको smaller medium and larger group ऐसे differentiate किया है जैसे हमने crams model सीथते समय किया था ट्रिक अगर हम लोग को करनी है तो यह small medium लार्जों ग्रूप ऐसे डिफ्रेंशियर्ट करना पड़ेगा फिर्स्ट उसके बाद यहाँ पर क्या हो रहा है एडिशनल इस मेटल ओके मेटल जो है वह क्या करेगा इस जेड़ आटम और ओ आटम से कॉडिनेट करेगा त्रू देर लोन पेर तो जेड़ आटम मतलब क्या ज सार ग्रूप एसेज ग्रूप सी ओनेश्टोमाइड ग्रूप ठीक है तो यह सारे जो ग्रूप से दे कैन बी देर इन प्लेस आफ जैड राइट अगर जैड के जगह अगर हालोजन होता है तो हम लोग क्रैम्स रूल अपलाए नहीं कर सकते लग अंटे क्रैम्स रूल देखा था अगर लार्जर ग्रूप एन स्मॉलर कार्बोनिल कार्बन तो लार्जर ग्रूप एन कार्बोनिल कार्बन अगर क्या है अंटी है तो स्मॉलर ग्रूप की तरफ से नुक्लियोफाइल अटाक करता है तो इसमें बिल्कुल ही उल्टा है उल्टा मतलब अगर जैड यहाँ पर हम लोग Z group देखेंगे जो क्या है हेट्राइटम वाला group राइट तो Z and कार्बोनिल अगर सीन है ठीक है सीन मतलब सेम साइड में है तो चिलेशन होगा तो चिलेशन जब होता है तो न्यूक्लियोफाइल विल अटैक फ्रॉम्द स्मॉलर साइज ग्रूप मतलब यह उल्टा है सीन है तो स्मॉलर साइज के ग्रूप की तरफ से अटैक करेगा और Z and कार्बोनिल अगर अगर अंटी है मतलब Z अगर इसके अपोजिट साइड में आ गया कार्बोनिल के तो क्या हो आप्टिविटी जो होती एं स्ट्राइड के ओ क्या हो जाती है रिवर्स हो जाती है यह कंपेर्ट टो दा क्राम्स रूल्यूल ओके और इसके के बाद हम लोग देखेंगे जो मेतल से कौन कौन से मेतल से हैं जो चिलेट फ़ॉर्म करेंगे ठीक है इस मेटल से हैं लेफ्ट हाइड्राइड इस एग्जाम्पल्स ओके और रियेजेंट्स इकान से वेर दो मेटल इस प्रेजेंट सो मैगनेशियम टू प्लस एम इटो एमजी हो सकता है जैडेंग टू प्लस जैसे कि हमने देखा पहले ही जैडेंग भी एच फो ट्वाइस है सी यू टू प्लस डैट इस कि ओके तो चिकलेंट के वाज़े से क्या हो जाता है जो कंपाउट है वगर से कार्बोनिल कंपाउड है यहाँ पर क्या है तो यह मैटला हूं क्या कर रहा कोई धी जन्राल मैटला तो चिलेंट फोर्मेशन के वज़े से क्या हो गया यह Article स्टेबल है इसी लिए और यह पी होता है यह क्यों होता है कार्बोन का जो ऑकसेंजन है उसमें किया उसने को मतलब को कर दिया इसके साथ इसका मतलब जो कार्बन की ऐसी थी है हो बढ़ Nay मतलब इलेक्टरी डशेंट हो गया ना हूं क्योंकि इलेक्ट्रा थो यह पर जा तो यह कार्बोनिल कार्बन जो है वो बहुत ज्यादा आसिडिक हो जाता है इसलिए फिर नुक्लियोफाइल जो है हमारा वो कार्बोनिल कार्बन पर अटैक करता है और फिर यह उपर जाके क्या बनेगा ओएच बनेगा समझा तो इसी के वज़़े से चिलेशन इस वरी इंप उसके बाद यह जो एने बी एच फॉर प्लस और सी सी अल्थी है यह जो रियेजंट है यह मिला के क्या करेंगे अंटी क्रैंस रूल को फॉलो करेंगे अब यह स्पेशल है जो आपको याद रखना है ठीक है उसके बाद मेटल्स विच आर नॉट यूज्वली इंवॉल्ड इन चिलेशन आर ने प्लस और के प्लस ओके तो यह जो मेटल्स है नॉर्मली चिलेशन नहीं करेंगे तो अगर यह मेटल्स है जैसे कि एने बी एच फॉर आपको एग्जामपल आ गया कि आपको क्या करना है नुक्लियोफिलिक अडिशन करना है और रियेजंट गीवन इस ने बी एच पोर देन यहाव टू फॉल्ली एर ओके तो यह सब केसे अप क्या करोगे एंटिक रियेजंट आया तो आप क्या करोगे क्रेशन रूल फॉलू करोगे राइट समझा और एने बी एच फॉर प्लस सी चल तरी जो है वह तो यह आपको बाद में डिसकुस करेंगो लेकिन आपको सिस यह याद रखने हैं अगर NABH4 और CECL3 साथ में हैं तो आपको आंटीक्राम सुरूली फॉलो करना है बल जबकि इसमें एने प्लस प्रेजेंट है फिर भी आपको क्या करना है अंटीक्राम से ऐसा क्यों है वह हम लोग लास्ट एक्जांपल में इस वीडिय compound right अगर इसमें हम लोग ने NABH4 डाला इस फर्स्ट नुकलियोफिलिक रिएजेंट और इस सेकेंड नुकलियोफिलिक रिएजेंट तो NABH4 और Mb2MgA क्या है नुकलियोफिलिक रिएजेंट इसका जब एडिशन होगा दोनों में से देखो तो NABH4 जब हम डालेंगे तो ह हमें 73% यह वाला प्रड़क्ट मिलेगा और 27% दिस वी वाला प्रड़क्ट मिलेगा ओके लेट्स कंसेर दिस जया और इस यह चांप डालेंगे तो 1% आप अब गार 99% बी मिलेगा तो अभी ऐसा क्यों हुआ तो आज डिसकूस्ट अर्लियर जो ने इने बिच पॉर होता है प्लस आइटम आ रहा है बराबर तो एने प्लस है तो यह वाला जो रिएजन्ट है वो कौनसी रियक्शन देता है इस गिवस रियक्शन अकॉर्डिंग टू क्रैंप्स रूल ओके और अकॉर्डिंग टू क्रैंप्स रूल देखें इसको पहले हम लोग डिफ्रेंशेट यहां पर मीडियम साइज का ग्रूप है तो जो एच आटक करेंगा तो मिडियम साइज का ग्रूप है तो जो एच आने वाला है that will be from above the plane मतलब यह नुक्लियोफाइल कहां से आएगा above the plane से आएगा रॉएच पीछे चला जाएगा इसलिए जो मेजर प्रड़क्ट बनेगा उसमें हमें ए प्रड़क्ट मिलेगा और बी माइनर में क्या होगा उल्टा होगा ओच उपर और नुक्लियोफाइ मतलब यह एंटी क्रैम्स रूल के हिसाब से प्रड़क्ट देगा तो यहां पर यूज होगा एंटी क्रैम्स रूल जहां पर नुक्लियोफाइल है मिथाइल तो एंटी क्रैम्स रूल के हिसाब से अगर लार्जर ग्रूप और कार्बोनिल क्या है सेन होते है तो जो नुक्ल के केस में मतलब B प्रड़क्ट वो यहां पर मेजर मिलेगा तो नुक्लियोफाइल स्मॉलर साइज मतलब H की तरफ से अटैक करेगा मतलब नुक्लियोफाइल इस बिलो दप्लेन और वह चला जाएगा अबग दप्लेन तो जैसे आपने देखा इधर NABH4 क्या करेगा अकॉर्डिंग तो क्राम्स रूल प्रड़क्ट देगा और देखिए अगेन कार्बनिल कंपाउंड है तो इस पर अगेन डिस लाजर ग्रूप दिस इस मीडियम ग्रूप और यहां पर हाइड्रोजन जो बिलो दप्लेन है डाट विल बी स्मॉलर ग्रूप ओके यह स्मॉलर ग्रूप है जैडन भी एच फोर मतलब नुक्लियोफाइल यहां पर क्या रहेगा जुक्लियोफाइल इस एक वास्टू एच तो एच क्या करेगा अभी देखिए कार्बोनिल और लार्ज ग्रूप क्या है एंटी तू इच अधर है अपोजिट साइड है अपोजिट साइड मतलब क्या होगा इधर जो नुक्लियोफाइल आएगा वह हो भी अट्क करेगा मीडियोफाइड के गुरूप की तरफ से राइट तो मीडियोम मतलब क्या है मीठाइल अबाउद अफले तो एच जो आएगा यहां पे जो एच आएगा की नहीं वह अबाउद अपलेज से आएगा राइट तो एच विल बेबाउद प्लेइन ज पीलो अप्लेंग ओके नाव इस थर्ड एक्जाम्पल यह CSR ने डिसेंबर 2013 में पूछा गया था इसमें question is find the major product तो यह जो starting material है यह क्या है कार्बोनिल compound है और उसका alpha position जो है that is chiral ओके तो alpha chiral carbonil compound है और यहां पे जो reagent डिया है okay reducing reagent that is nucleophilic reagent यहां पे nucleophile is H okay तो यहां पे cramps rule use करेंगे या anti cramps rule कैसे identify करेंगे यहां पे क्या है chiral carbon पे जो एक group attached है that is having hetero atom so this can form a chelate chelating model right तो इसलिए यहां पे use होगा anti cramps rule अभी carbonyl carbon और यह जो OME group है हो क्या है sin मतलब same side में है same side में मतलब क्या होगा कि जो nucleophile आएगा वो क्या करेगा smaller side के group से attack करेगा तो यहां पे larger group यह वाला है this is methyl मतलब medium size group और smaller मतलब क्या रहेगा hydrogen रहेगा right तो जो nucleophile आएगा nucleophile is H ना तो कहां से आएगा below the plane से आएगा और OH कहां पे जाएगा above the plane तो जो product बनेगा उसमें यह तो same रहेगा OME और H M U group ठीक है तो H कहां से आ रहा है below the plane से आ रहा है तो OH जा रहा है above the plane so this is major product okay so this is the answer for the reaction and manner में क्या बनेगा OH नीचे और H ऊपर ठीक है अभी यह fourth example देखें यहां पे जो देखें कार्बनील कार्बन है और chelating वाला जो group है मतलब OH वाला जो group है that is about the plane that is not on the plane और अगर हमें क्या करना है ट्रिक यूज करना है तो जो OH है that should be sent to this carbonyl group right तो वो plane पे होना चाहिए इसलिए हम पहले क्या करेंगे इसे rotate करेंगे तो जो OH है उसको अगर हमने रोटेट क्या देखिए तो OH 120 डिग्री से रोटेट हो जाएगा इथाईल के जगह आ जाएगा इथाईल बिलो दे प्लेन चला जाएगा और हाइड्रोजन आएगा अब आओ द प्लेन ठीक है तो हमने लिख दिया अभी यहाँ पर चिलेशन पॉसिबल होगा राइट सीन है एक दूसरे के तो सीन है तो क्या होता है नेगर आता है अगर्श के अले मतलब यहां पर यहाँ फेलग क्या रहेगा देला है आञ द धैट से करेंगे ने रोटेट करेंगे और तो तो इथाला जाएगा on the plane, oh चला जाएगा about the plane और h चला जाएगा below the plane, okay? So now this is the last example of our video, तो यह जो एक्जामपल है, यह क्लेडन से उठाया है, तो क्लेडन में यह एक्जामपल दिया है, एक बार यह जो starting material है, उसकी reaction एक बार NABH4 के साथ की है, तो NABH4 के साथ अगर reaction होती है, तो क्या होता है, वो चिलेट फॉर्म नहीं करता है, तो चिलेट फॉर्म नहीं करता, तो हमें क्राम सुरूल के हिसाब से प्रड़क्ट मिलता है, और अगर हमने NABH4 प्लस CECL3 डाला, तो जैसे के हमने starting में देखा था, तो यह क्या करेगा, चिलेशन करेगा, और चिलेट फॉर्म होने के वज़े से यहाँ पे हमें anti-crाम सुरूल के हिसाब से प्र नहीं है, तो फॉस्फर इसके पास क्या होता है, लोण पेर्स होते है, तो इसके वज़े से यह जो गुरूब है, इस शूट बे सी न्टो कार्बनील गुरूप, तो हम क्या करेंगे, रोटेट करेंगे, तो इस जो हाइड्रोजन है, यहाँ पे क्या है, बिलोव दा प्लेन तो इसको अगर rotate करेंगे तो देखो पीओ पीएच टो ग्रूप है वह आ जाएगा इधर plane पे राइट विल राइट इस पीओ पीएच टू और आर कहा चला जाएगा जो बिलो दप्लेन और हाइड्रोजन चला जाएगा अबाव दप्लेन तो हाइड्रोजन आगया अबाव दप्लेन और यह जो आर ग्रूप है डाट इस बिलो दप्लेन तो यह हो गया भी इसक जाएगा जाएगा अबाव दप्लेन और फिर से अगर एक बार रोटेट करेंगे तो यह स्टक्चर ऐसे लिखेंगे राइट उसके बाद अगर NABH4 प्लस CECL3 डाला तो यहाँ पर क्या होगा एंटी क्रैम्स रूल फॉल होगा एंटी क्रैम्स रूल में क्या होता है अगर वह सीन होते है तो जो नुक्लियोफाइल अटैक करता है तो स्मॉलर वाला कौन सा है हाइड्रोजन तो यहाँ पर हाइड्रोजन की तरफ से को ना रहा है नुक्लियोफाइल आ रहा है मतलब H जो आएगा that is about the plane और OH कहाँ पर चला जाएगा ऐसा जो एने भी एच पर प्लस यह सील त्री में क्या है दिस लिशे रियेजंट आज वैव डिसकॉस्ट अल्रियर तो तो यहाँ पर क्या होगा चिलेशन होगा तो जो चिलेशन होगा दिस लाइक दिस यह मॉडल ऐसे हम लोग लिख सकते जहां पर सिक्स मेंबर चिलेश च और जब सिर्फ एने और बी एच पूर हम यूज करते हैं तभी चिलेशन नहीं होगा तो यह जो स्ट्रॉक्चर लिखा है अगर देखा नहीं है तो जिससे के आपको यह वीडियो अच्छे से समझ में आएगा ठीक है अगर आपको आज के लेक्चर में कोई भी डाउट हो तो प्लीज लेट मी नो इन दे कमेंट सेक्षन बिलो अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग